Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम तथ्यों के आधार पर विश्लेषण करेंगे। हिमाचल प्रदेश के तीन डिपार्टमेंट्स में करीब दस हज़ार के आसपास पदों पर रिक्रूटमेंट प्रोसेस चल रही है। उससे पहले हमें ये समझना बहुत ही ज़रूरी होगा कि आने वाले समय में हिमाचल प्रदेश सरकार के किस किस सेक्टर में कितनी वैकेंसी निकलने वाली है। देखिए, यदि आज आप इस वीडियो को सुन रहे हैं सात फरवरी दो हज़ार इक्कीस को, तो आपने एक तिथि याद रखनी है। अब छः मार्च का दिन आप लोग याद रखिएगा। देखिए, छः मार्च का दिन आपको याद क्यों रखना है, क्योंकि इस दिन हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी प्रदेश का बजट पेश करेंगे। और जब भी बजट पेश किया जाता है तो उसमें बहुत ज़्यादा आपको नवीनतम चीज़ें सीखने को मिलती है और ऐसा अनुमान है हमारा कि इस बजट में आपको काफ़ी ज़्यादा संख्या में नवीनतम वैकेंसियों की जानकारी मिलेगी, जिसके आधार पर आप रूपरेखा बना सकते हैं। यदि आप बेरोजगार हैं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस सेक्टर में नौकरी प्राप्त करने के लिए प्रयास करेंगे। अभी तक की यदि हम बात करें स्टूडेंट्स, तो जो पिछले दस पंद्रह वर्षों का यदि आप हिमाचल प्रदेश का इतिहास स्टडी करेंगे तो सरकार के जो लास्ट के दो वर्ष होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा रिक्रूटमेंट हमें देखने को मिलती है। और आपको बता दें, ये जयराम सरकार का भी जो बजट पेश होने जा रहा है तो इसमें निश्चित तौर से निश्चित तौर से आपको काफ़ी ज़्यादा रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगी। इसके देखिए, हमें विभिन्न तरह के समाचार पत्रों के माध्यम से दो तीन साक्ष्य भी मिल चुके हैं। यदि बात करते हैं टीजीटी पीजीटी स्कूल कैडर की, तो आपने देखा होगा कुछ दिन पहले एक न्यूज़ लगी थी, उसमें ये कहा गया था कि विभिन्न तरह के विभागों से जो वेकेंट वैकेंसी है उनके स्टेटस के बारे में सरकार इन्फॉर्मेशन ले रही है। ये इन्फॉर्मेशन क्यों ली जाती है? ये इन्फॉर्मेशन इसलिए ली जाती है ताकि बजट में सरकार डाल सके कि सेक्टर में हम इतनी वैकेंसीज भरने जा रहे हैं। दूसरी जो सबसे बड़ी खबर है, पिछले करीब तीन वर्षों से कॉलेज कैडर का, हिमाचल प्रदेश में कॉलेज कैडर की कोई भी किसी भी तरह की कोई रिक्रूटमेंट नहीं हो सकी है। लेकिन आज एक अच्छी खबर आई है, हिमाचल प्रदेश के कॉलेज खुल चुके हैं और कॉलेज यदि खुल जाए तो सरकार के ऊपर भी एक दबाव रहता है कि उनकी जो वैकेंसीज है वो सारी की सारी भरी हुई होनी चाहिए। तो ऐसा अनुमान है कि सरकार शीघ्र ही हो सकता है बजट तक या बजट से पहले भी कॉलेज कैडर की कोई नोटिफिकेशन आ जाए। तो स्टूडेंट्स, आप इन तथ्यों के आधार पर इन चीज़ों के ऊपर विश्वास कर सकते हैं कि आने वाले समय में आपको हिमाचल प्रदेश में आ, <clears throat> बहुत सी वैकेंसी देखने को मिलेगी। अब देखिए आपको करना क्या है। अभी मैं यहाँ पे इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ, तीन विभागों में ही दस हज़ार के आसपास रिक्रूटमेंट प्रोसेस चल रही है। आ, फिर बहुत से ऐसे अभ्यर्थी भी होते हैं जिनका काम है कमेंट करना, नेगेटिव नकारात्मक कमेंट करना, तो ऐसे अभ्यर्थियों से आप लोग भी बचिएगा। देखिए, दस हज़ार की भर्ती हो रही है और फिर भी यदि आप नौकरी प्राप्त नहीं कर पाए हैं, थोड़ा ना कहीं ना कहीं पर आपको अपना आत्मचिंतन करना होगा। आत्मचिंतन करने का सबसे बेस्ट तरीका है अच्छी किताबें अपने पास रखिए। आपको कोचिंग के ऊपर भी लाखों रुपए खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। हमारी टीम आपको नियमित रूप से एडवाइस करती है कि हमारी टीम के द्वारा जो किताबें कुछ तैयार की गई है, अनुभवी अध्यापकों द्वारा तैयार की गई है और काफ़ी सार्थक भी साबित हो रही है। यदि आप हमारे करंट अफेयर्स की बुक की बात ही कर लें तो पिछले आप चार पाँच जितने भी आपके रिसेंटली एग्जाम होंगे तो उठा के देख लीजिएगा, अधिकतर current affair Elite Study YouTube channel की जो टीम है उसके माध्यम से जो करंट अफेयर बनाए जाते हैं वहीं से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब है जो हिमाचल प्रदेश के सामान्य ज्ञान पर आधारित है। कितनी बेहतरीन किताब है, बहुत सी परीक्षाओं में वहाँ से सीधे सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, वीडियो भी उसके ऊपर बनाया गया है।
देखिए जो कंडक्टर भर्ती का परिणाम है लटका हुआ है, हर दिन हमें इसकी न्यूज़ देखने को मिल रही है। देखो कंडक्टर की भर्ती की भी हमने इंक्लूड नहीं की है जो दस हज़ार की मैं यहाँ पे आपके साथ बात करने जा रहा हूँ। पहले देखिए कोविड नाइन्टीन चला हुआ था और इसमें देखिए पैंसठ हज़ार अभ्यर्थियों को एडमिट कार्ड जारी किए गए थे, चौंतालीस हज़ार अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी थी, ठीक है जी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सोशल मीडिया पे भी बार बार ये मांग उठ रही है कि आप इसका रिजल्ट करें, लेकिन आयोग ने इस गड़बड़ी पर तुरंत पुलिस से एफआईआर करने करवाने के लिए ही संबंधित एसडीएम से रिपोर्ट मांगी है। हो सकता है इसमें थोड़ा सा जो ये प्रोसेस रहती है उसकी वजह से कुछ ना कुछ, देखिए हिमाचल प्रदेश में शरारती तत्व तो बहुत इस तरह की घटनाएं अभी देखने को हमें मिल रही है। <clears throat> जैसे उत्तर प्रदेश या बिहार में इस तरह की घटनाएं हमें अक्सर देखने को मिलती है, तो ये कारण है, लेकिन रिजल्ट इसका कुछ दिनों में डिक्लेयर होने की उम्मीद जताई जा सकती है। ये देखिए आप जो आपको मैंने पहले भी कहा था, जो हमारे शहरी विकास मंत्री है सुरेश भारद्वाज जी, उन्होंने भी देखिए अपने डिपार्टमेंट के साथ में बैठ करके कहा कि जल्द भरे जाएंगे रिक्त पद। तो देखिए सारी के सारी प्रोसेस उस बस्ट डॉक्यूमेंट के लिए चली हुई है। पिछले वर्ष भी उसमें हमने देखा सरकार वहाँ पे बताएगी हमने कितने पद भरे हुए हैं, और ऐसे नहीं बताए जाते हैं। स्टूडेंट्स आपको बता दें एक अथेंटिक इन्फॉर्मेशन होती है, डिपार्टमेंटल इन्फॉर्मेशन होती है, तो वहाँ पर आपको जरूर रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगी। और पुलिस भर्ती के ऊपर बात करें तो आपको बताया था कि उसके जो इंटरव्यू का है उसका पेज अभी भी वहीं पर फंसा हुआ है। लेकिन देखिए आप अपकमिंग वैकेंसीज की बात करें तो तेरह सौ चौंतीस वैकेंसीज आपके पास ये चल रही है, ठीक है जी। सिर्फ पुलिस डिपार्टमेंट की बात की जा रही है। दूसरी हम आगे बात करेंगे यहाँ पे तो देखिए जेबीटी बैच के बाईस के आधार पर बारह सौ पच्चीस पदों को मंजूरी दी गई, फिफ्टी परसेंट इसमें कमीशन के माध्यम से भी भरे भरी जाएगी। देखिए दो डिपार्टमेंट्स में आप देख लीजिए करीब यहाँ पे तीन हज़ार के आसपास वैकेंसीज आपको देखने को मिल रही है। उसके बाद आप यहाँ पे आ जाइए आगे तो देखिए जीआईटी के भी वन एट सिक्स नाइन पद यहाँ पे सरकार भरने जा रही है। रिक्रूटमेंट प्रोसेस चल रही है। हमारी टीम ने आपके लिए एक बेस्ट किताब दी है जो कि हिमाचल प्रदेश के अभी तक की हम चिंतन करें, विश्लेषण करें तो अभ्यर्थियों के कमेंट्स का भी विश्लेषण करें, बहुत ही बेहतरीन किताब है। सिक्सटी चैप्टर्स है, सिक्स हंड्रेड फिफ्टी सिक्स पेजेस है। और अब आपकी सहायता करने के लिए हमारी टीम आप लोगों के लिए लेकर आई है मॉक टेस्ट, पहली बार हार्ड कॉपी के फॉर्म में आपको उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे बात कर लीजिए, बिजली विभाग और शिक्षा विभाग में भरे जाएंगे तीन हज़ार पद। देखिए ये तो कमीशन की बात की जा रही है, जो कमीशन से ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट चल रही है, तीन हज़ार के आसपास पद दिए थे। और अभी मैं आपको एक और न्यूज़ यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ, देखिए आप इस न्यूज़ को, चार हज़ार सात सौ छियासठ पद भरे जाएंगे। देखिए ये भी ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट चल रही है जिसमें बारह सौ पच्चीस जेबीटी के पद भी सम्मिलित है। तो पाँच हज़ार के आसपास तो देखिए शिक्षा विभाग में ही ये रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिल रही है। जीआईटी के अलग से जीआईटी के इसमें सम्मिलित नहीं किए गया, हो सकता है शिक्षा विभाग में भी जीआईटी लगे। तो आप तीन चार विभागों के यदि बात करेंगे तो दस हज़ार से ज़्यादा के ऊपर भी रिक्रूटमेंट चल रही है। यदि अभी तक भी आप मुझे बताइएगा, यदि आप कहीं ना कहीं सरकारी नौकरी के लिए आपकी एलिजिबिलिटी या आपका जो आ, कमीशन को क्वालिफाई करने का जो मापदंड उसमें कोई कमी है तो आपको क्या करना होगा, आपको आत्मचिंतन जरूर करना होगा। हर रोज़ सुबह हमारी टीम आपको एक उत्कृष्ट करंट अफेयर का वीडियो उपलब्ध करवाती है, उसके साथ में अपनी तैयारी कीजिएगा। और देखिए मॉक टेस्ट आपको जरूर लगानी है। क्यों लगानी है? इससे आपका जो एग्जामिनेशन परीक्षा का जो आपका एक इन्वायरमेंट होता है वो बन जाता है। बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है हिमाचल प्रदेश में, अभी भी आपके पास समय है, आप जीआईटी की नौकरी ले सकते हैं। सिंपली यदि आप प्लस टू पास है, one thousand eight hundred sixty nine ये वैकेंसीज है, तो आप इस मॉक टेस्ट के साथ में अपने ज्ञान को जो आपने अभी तक पढ़ा है उसे परखिएगा। हिमाचल प्रदेश में पहली बार हमारी टीम आप लोगों के लिए लेकर आई है दस प्रैक्टिस सेट है माउसर का, ये इसके एमसीक्यू के ऐसे बहुत ही इसके जो प्रश्न उत्तरीय काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरीय, यहाँ से आपको बहुत से प्रश्न एनुअल एग्जामिनेशन में भी देखने को मिलेंगे। ओएमआर सीट साथ में लगाई गई है, ये हार्ड कॉपी की फॉर्म में, प्रिंटेड फॉर्म में है, सेपरेट आंसर की भी, तो आप इसे परचेज कर सकते हो Elite Study co dot in की वेबसाइट से। पंचायत सेक्रेटरी के सेक्रेटरी के अभ्यर्थियों को बता दें, देखिए स्टूडेंट्स वैकेंसी चाहे कितनी भी हो, बस आपको पढ़ना है और कमीशन देना है। तो हमारी टीम ने आप लोगों के लिए किताब तैयार की है जो कि पंचायत सचिव, सहायक और ऑडिटर की परीक्षा के लिए उपयोगी है। इस किताब में आपको मिलता है कंप्लीट सिलेबस पैकेज है, साथ में सॉल्वड ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी है और पांच मॉक टेस्ट भी इसमें उपलब्ध करवाया गया है। तो इस किताब में दस हज़ार प्लस प्लस का क्वेश्चन बैंक है। इसके साथ भी आप पंचायत सेक्रेटरी की परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। काफ़ी यूनिक किताब है हमारी टीम के द्वारा, हिमाचल प्रदेश की पहली किताब है जिसमें आपको मिलती है एक ही किताब में हिमाचल प्रदेश, गिरिराज समाचार पत्र, राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स, ये ईयरली करंट अफेयर्स और डे टू डे है, तिथि वार है, किसी भी दिन को नहीं छोड़ा गया। तो करंट अफेयर्स कहाँ से आएंगे, अब आप देख सकते हैं इस किताब की किस तरह की जो मूल भावना है। एक जनवरी से इकतीस दिसंबर 2020 तक के करंट अफेयर्स यहाँ पे तिथिवार आप लोगों के लिए लेकर आई है हमारी टीम। कुछ लिमिटेड कॉपी जिसकी बची है तो आप Elite Study co dot in के माध्यम से इन्हें परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स आपको बता दें, हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब है, बहुत ही बहुउपयोगी किताब है। विभिन्न तरह के कंपेटिटिव एग्जाम में क्लर्क से लेकर एचएस तक की परीक्षा में बहुत से प्रश्न इस किताब से हमें देखने को मिलते हैं। सेपरेट वीडियो भी जारी किया गया है संक्षिप्त और नोट्स की फॉर्म में, तो आप इस किताब को भी Elite Study co dot in की वेबसाइट से प्राप्त कर सकते हैं। क्लर्क अभ्यर्थियों के लिए हमारी नवीनतम संशोधित किताब अवेलेबल है, साथ में जीआईटी की वो किताब है जिसमें sixty chapter six hundred fifty six pages की किताब है। एक किताब आपके आपकी computer operators, data entry, assistant programmer की परीक्षा के लिए भी उपयोगी होगी। इसी किताब में आपको दस वर्षों के ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी मिलेंगे, साथ में आपको इस किताब में बहुत ही नवीनतम जानकारी, जो भी आपका सिलेबस का पैटर्न है जिसमें एक सौ बीस कंप्यूटर्स के प्रश्न आएंगे, पचास आपके सामान्य ज्ञान एटसेट्रा से आएंगे, वो सारा का सारा इसमें सम्मिलित कर दिया गया है। तो इन किताबों को परचेज करने के लिए आप विजिट कीजिए Elite Study co dot in. Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.